Prashant Kishor 2014 के लोकसभा चुनाव के बाद देश में होने वाले हर चुनाव में कहीं ना कहीं इनकी भूमिका जरूर होती है, लेकिन मीडिया में बातचीत कम की जाती है। 2015 का विधानसभा चुनाव आपको याद है, जीतन राम मांझी छह महीने के लगभग वक्त के लिए बिहार के मुख्यमंत्री बनते हैं, नीतीश कुमार पद छोड़ चुके होते हैं, लेकिन चुनाव के ऐन पहले नीतीश कुमार पदभार वापस ले लेते हैं, बिहार के मुख्यमंत्री बन जाते हैं। क्यों हुआ था ऐसा? इस तमाम उठापटक के पीछे प्रशांत किशोर थे, उनकी रीब्रांडिंग कर रहे थे नीतीश कुमार की। 2014 में नरेंद्र मोदी जीते थे, उसके पीछे प्रशांत किशोर थे। उत्तर प्रदेश में कांग्रेस और समाजवादी पार्टी का गठबंधन हारा था, उसके पीछे प्रशांत किशोर थे। पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी जीती थी, उसके पीछे प्रशांत किशोर थे। अब इतना बड़ा विधानसभा चुनाव होता है तो अकेले तो प्रशांत किशोर कुछ कर नहीं पाते होंगे, जो हम बार बार शब्द इस्तेमाल कर रहे हैं कि उसके पीछे प्रशांत किशोर थे। इसके लिए एक बहुत बड़ी टीम लगती है जिसको पॉलिटिकल कैंपेनिंग टीम कहते हैं। ये एक नई एज की रणनीति है, राजनीति है, जिसमें आपको ये चीज समझने की जरूरत है कि जो एक शब्द सुनते हैं IT, IT cell, वो क्या होता है। वो इन्हीं पॉलिटिकल कैंपेनिंग करने वाली जो कंपनीज हैं उन्हीं का एक हिस्सा होता है। अलग-अलग पार्टियां अलग-अलग कंपनीज को हायर करती हैं और उनके जरिए अपना प्रचार, दूसरों का दुष्प्रचार करवाती हैं। क्या आपने सोचा है कि किसी नेता का 25 साल पुराना वो वीडियो कहां से वायरल हो जाता है जो किसी न्यूज चैनल के पास कभी नहीं होता, कभी इंटरनेट पर नहीं होता, लेकिन सही वक्त पर सही जगह पर वो वीडियो पहुंच जाता है? ये सब कुछ और भी बहुत कुछ है जो पॉलिटिकल कैंपेनर्स के द्वारा किया जाता है और ये एक बहुत बड़ी टीम है और आपको समझना इसलिए जरूरी है क्योंकि ये आपकी विचारधारा, आपके एक वोट को प्रभावित कर रहा है और आपको बता रहा है कि किसको वोट देना है, किसको वोट नहीं देना है, भले ही जमीनी सच्चाई वो बताए या उसके जरिए झूठ लपेट के आपको बता दे। और पॉलिटिकल कैंपेनर सिर्फ गलत काम ही नहीं करते हैं, बल्कि अच्छे कामों को भी जनता तक पहुंचाने का काम कर रहे हैं, जनता की बातों को समाचार एजेंसियों और साथ-साथ सरकारों तक पहुंचाने का काम कर रहे हैं, लोगों को जिता रहे हैं, हरा रहे हैं उसके आधार पर। तो जब अब राजनीति में पॉलिटिकल कैंपेनर्स इतनी बड़ी भूमिका निभा रहे हैं तो हमें समझना जरूरी है कि उनकी भूमिका क्या है। तो आज के Janta Junction Show में समझेंगे पॉलिटिकल कैंपेनर्स किस तरह से काम कर रहे हैं, खास करके उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव में भी उनकी भूमिका पर थोड़ा सा प्रकाश डालेंगे। नमस्कार, मेरा नाम है अनुराग मिश्रा और यह है Janta Junction show. Political campaigners कितने सही है कितने गलत, इसके बारे में कभी और निर्णय कर लिया जाएगा, रिजल्ट निकाल लिया जाएगा, क्योंकि उत्सुकता उसी चीज को जानने की है। लेकिन उससे पहले जानेंगे ये चीज क्या है। तो आसान शब्दों में समझिए कि अंगूठा टेक नेताजी लोग जब Facebook पर बढ़िया ग्राफिक्स के साथ शुभकामनाएं देने लगे तो इतना मान लीजिए कि अब उन्होंने पैसा खर्च करके पेड सोशल मीडिया मैनेजर रख लिया है। ये उसी पॉलिटिकल कैंपेनिंग टीम का एक हिस्सा है। ये लोग नेताजी या पार्टी के नख से लेकर के शिख तक को तय करते हैं कि मंच के कौन से कोने से खड़े होकर के जयप्रकाश नारायण जैसी क्रांतिकारी तस्वीर आ जाएगी। ये भी इसी टीम का एक आदमी बताता है। किस गांव में जाने से किस जाति के कितने लोग कितनी दूर तक प्रभावित होंगे, इसका सही सही आकलन भी यही लोग करते हैं।
मोदी जी किस दिन कौन से कार्यक्रम में कौन से राज्य का गमछा पहनेंगे और उससे कहां तक असर पड़ जाएगा, ये भी इसी टीम के लोग तय करते हैं। किस दलित के घर खाना खाने से योगी आदित्यनाथ के बारे में ज्यादा खबरें चलेंगी, इसका आकलन भी यही लोग करते हैं। राहुल गांधी फिलहाल कितना सहयोग ले रहे हैं उसके बारे में संदेह है। टोटल जो कुछ भी खेल हो रहा है फिलहाल राजनीति में, उसका सारा कंट्रोल इनके हाथों में आ गया है। समझने के लिए कि किस तरीके से पॉलिटिकल कैंपेनर्स भारत की, बिहार की, उत्तर प्रदेश की या कहीं की भी राजनीति को प्रभावित कर रहे हैं, थोड़ा दूर से इस चीज को देखिए, विदेश चलते हैं। 2018 में एक नाम आता है, क्रिस्टोफर वैली। एक युवा होता है जिसने करोड़ों अमेरिकियों का Facebook डेटा चुराया ट्रंप के लिए पॉलिटिकल कैंपेनिंग करने के लिए। यह अब तक के सोशल नेटवर्क के इतिहास की सबसे बड़ी चोरी थी, डेटा की चोरी। पांच करोड़ अमेरिकियों का Facebook डेटा चुराया गया ट्रंप को चुनाव जितवाने के लिए। 2016 में ट्रंप जीत गए, 2018 में इसका नाम सामने आता है, बड़ा बवाल मचा था, केस वेस भी उसके मामले में हुआ था, कभी तय में उसके बारे में बात करेंगे। पेगासस भारत में बहुत ज्यादा चर्चा हो रही है, उसके बारे में बातचीत की जा रही है। वो इकलौता ऐप नहीं है, वो बड़े-बड़े लोगों को कंट्रोल और मॉनिटर करने के लिए इस्तेमाल होता है। ऐसे सैकड़ों टूल हैं जिनका इस्तेमाल आपकी हर मूवमेंट को पढ़ने के लिए सरकार के द्वारा, विपक्षी पार्टियों के द्वारा, नई राजनीतिक पार्टियों के द्वारा किया जा रहा है, ताकि किसी एक नेता को चुनाव जितवाया जा सके, उसको फिट किया जा सके। एक कहानी है जिसमें एक बेटा कहता है अपने राजनेता बाप से कि मुझको भी राजनीति सिखा दो। बाप कहता है छत पर जाओ और कूद जाओ। लड़का कहता है मैं गिर जाऊंगा। बाप कहता है नहीं गिरोगे, मैं पकड़ लूंगा। लड़का कूद जाता है, धड़ाम से गिरता है, हाथ पैर टूट जाता है। बेटा पूछता है ये क्या था? बाप कहता है राजनीति की पहली शिक्षा, अपने बाप पर भी यकीन मत करो। ये राजनीति की कड़वी सच्चाई है, जहां एक विधायक अपने पार्टी के अध्यक्ष तक पर यकीन नहीं करता है, नहीं कर रहा है, और अध्यक्ष भी अपने विधायक पर यकीन नहीं करता है कि कब कौन किधर पलट जाए। अगर आप समसामयिक राजनीति पर नजर रखे हुए हैं तो आप बिहार उत्तर प्रदेश में ये देख सकते हैं, जहां पार्टी छोड़ करके विधायक और बड़ी संख्या में लोग जा रहे हैं, कुछ लोगों की पार्टी तक पे खतरा है। खैर, इसलिए आप जिस पर भरोसा कर रहे हैं वो आपको कब दगा दे करके राजनीति की कुर्सी पर कब्जा जमाने का प्रयास शुरू कर दे, यह आकलन करना मुश्किल है। शायद इसीलिए पॉलिटिकल कंसल्टेंट की अवधारणा जो है वो भारतीय राजनीति में भी अपना स्थान बनाने की ओर कदम बढ़ा चुकी है, क्योंकि अविश्वास के इस दौर में कम से कम तकनीकी और प्रोफेशनल्स पर आम नेता और आम सहयोगियों से ज्यादा भरोसा किया जा सकता है। उत्तर प्रदेश की 403 विधानसभाओं के हिसाब से देखा जाए तो चार प्रमुख पार्टियां हैं, उसके 1612 प्रत्याशी हैं। इनमें से 70% यानी 1128 प्रत्याशी इस तरह के प्रोफेशनल्स का सहारा ले रहे हैं। एक प्रत्याशी कम से कम दो दो स्ट्रेटेजिस्ट रखे हुए हैं और बड़े नेता की संख्या जो है 12, 15, 20, 25 तक पहुंच रही है। इनके अलावा पार्टी ने अपनी तरफ से अलग से प्रोफेशनल्स रखे हुए हैं, एकदम नए लोग, जिसमें कई ऐसे हैं जो सरकारी नौकरियां, बड़ी-बड़ी नीति आयोग तक की नौकरियां छोड़ करके आए हुए हैं और अब अपनी या तो कंपनी चला रहे हैं या किसी बड़ी कंपनी के अंतर्गत, जैसे अगर Prashant Kishor की आईपैक देख ले तो उसके अंदर भी 5 लाख तक का पैकेज दिया जा रहा है पॉलिटिकल कैंपेनर्स को। तो ये एक तरह की नए किस्म की लड़ाई चल रही है।
आज से दशक भर पहले जो काम छुट भैये नेता बिना किसी स्वार्थ के किया करते थे, वही काम आज कुछ लोग फुल पेमेंट लेकर के कर रहे हैं और एक बड़ा सेक्टर बनता जा रहा है। आप अंदाजा लगाइए, अगर 1200 प्रत्याशी सहयोग ले रहे हैं और पांच भी लोगों का अंदाजा लगा लें तो 6000 लोगों को सीधा सीधा रोजगार मिल रहा है। तो ये एक नए किस्म की लड़ाई है। आज से दशक भर पहले जो काम छुट भैये नेता बिना किसी स्वार्थ के कर लिया करते थे, वही काम अब लोग फुल पेमेंट लेकर के कर रहे हैं। अगर आप इसका कैलकुलेशन थोड़ा सा निकालें, उत्तर प्रदेश में देखें तकरीबन तकरीबन 1300 नेता ऐसे हैं जो इनकी सेवाएं ले रहे हैं और दो से लेकर के पांच की संख्या जो है मानी जा रही है। एक नेता ऐसे पांच जो हैं वो कंसल्टेंट्स का सहायता ले रहे हैं। तो कुल मिलाकर देखिए छह से सात हजार लोगों की रोजगार भी सृजन हो रहा है इस दरमियान। पश्चिम के देशों में अगर देखें तो ये कॉन्सेप्ट बड़ा पुराना है। बराक ओबामा से लेकर के व्लादिमीर पुतिन, डोनाल्ड ट्रंप तक तमाम बड़े नेता ऐसे हैं जो पॉलिटिकल कंसल्टेंट्स की सहायता और सेवाएं अनिवार्य रूप से लेते रहे हैं। भारत में बीते एक दशक में इसका चलन काफी ज्यादा बढ़ा है। हालांकि कांग्रेस में कहा जाता है ये चलन बड़ा पुराना है, चूंकि सबसे बड़ी पार्टी थी तो राहुल गांधी जब से कांग्रेस में सक्रिय हुए हैं तब से एक नाम आता है डेंसू और बर्सन मार्स्टल नामक एक पीआर फर्म है, इसकी सहायता से पॉलिटिकल कैंपेनिंग करने की बात आती है। उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव, उन्होंने खुद के लिए एक बहुत बड़े वैश्विक ब्रांड जे ऑस्टिन की मदद 2017 में लेने की बात कही थी। तो कुल मिलाकर के सोशल मीडिया जैसे माध्यमों की बढ़ती अहमियत और वहां से तय हो रहे चुनावी मूड, मुद्दे, इन तमाम ने लोकल नेताओं तक को मजबूर कर दिया कि वो अपने लिए ऐसे लोगों या संस्थाओं की सेवाएं लें जो उनका Facebook, Twitter इत्यादि प्रबंधित कर सकें और उनके तमाम जो वीडियो है, बयान है, कटपिट है, किसको लेकर के कब क्या कहा गया था, तमाम खुलासे, एक दूसरे के बारे में दुष्प्रचार, प्रचार, सब चीजें कर सकें। जाहिर है भारत में जिस प्रकार का बड़ा पॉलिटिकल उद्योग है, उद्योग ही कहा जाएगा, उसमें पॉलिटिक्स और इंटरनेट की दुनिया की समझ रखने वाले लोगों के लिए रोजगार की एक बड़ी संभावना जन्म ले रही है। सोशल मीडिया को मैनेज करने के अलावा नारे लिखना, पक्ष और विपक्ष की खूबियों कमजोरियों के एनालिसिस करना, तमाम ट्रेडिशन और नए मीडिया माध्यमों में कैंपेन प्लान करना, रियल टाइम पॉलिटिकल इंटेलिजेंस देखना, तात्कालिक जो मुद्दे हैं उनकी समझ और उसमें निश्चित समय पर बदलाव का जो एक्शन है, सोशल इंजीनियरिंग एक नए फॉर्मेट में हो रही है, ब्रांड बिल्डिंग वाली तो बात रहती है, कंफ्लिक्ट मैनेजमेंट कि अगर आपके बारे में किसी ने बयान दे दिया, कोई विपक्षी पार्टी है उसका समर्थक नीचे कमेंट कर रहा है तो किस तरीके से उसको हैंडल किया जाए, इंफॉर्मेशनल चैनल मैनेजमेंट, कई ऐसे न्यूज चैनल हैं जो 2014 में उनका जो बेसिक हुआ था वो एक पॉलिटिकल कंसल्टेंट या प्रचार करने वाले चैनल के रूप में थे और उसके बाद वो न्यूज चैनल बन गए। इसके अलावा बूथ लेवल मैनेजमेंट और इन सबसे बढ़कर के उस पर राज, जो राजनीतिक पार्टी है या नेता है उसके आसपास जो घिरे और चापलूस लोगों का हस्तक्षेप है उसको प्रैक्टिकली रोकने की खासियत रखने वाले युवा प्रोफेशनल्स के लिए यह सेक्टर एक नए तरीके की संभावनाएं बना रहा है। और दूसरी तरफ अगर इसके नेगेटिव में जाएं तो फर्जी नैरेटिव गढ़ने में भी बड़ी भूमिका अदा कर रहा है उसी राजनीतिक पार्टी या नेता के लिए।
अब यहाँ पर सीधा और बहुत बड़ा सवाल उठता है कि ये सब काम तो राजनीतिक कार्यकर्ताओं के होते थे एक वक्त पर, वो भी दम लगा करके अपने पार्टी के लिए काम करते थे ईमानदारी के साथ और उसके बाद उनको रिवॉर्ड मिलता था इसका। तो ऐसे में पॉलिटिकल कंसल्टेंट्स क्यों? इसका सरल और साफ सुथरा जवाब यही हो सकता है कि अधिकांश राजनीतिक कार्यकर्ता टेक्नोलॉजी में जीरो होते हैं और कम समय में फीडबैक लेना, उनको सीक्वेंस में करना उनके लिए बेहद मुश्किल होता है। वो नारे तो लगा सकते हैं, बात तो कर सकते हैं, लेकिन विपरीत परिस्थितियों में योजना बनाने, बना लेने में वो सक्षम नहीं होते हैं और नारे वो लिखे लिखाए एक लंबे वक्त तक एक ही नारा वो लगाते रह जाते हैं, नए नारे नहीं बना पाते हैं। इसके अतिरिक्त किसी भी पार्टी के तमाम राजनीतिक कार्यकर्ताओं में गुटबाजी होती है और अपने नेता विशेष के प्रति वफादारी के चलते पार्टी के सेंट्रल कमांड को अंधेरे में रखने की बात कई बार सामने आई है। उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव में कई विधायक जिनका टिकट कटा है, उन्होंने साफ-साफ आरोप लगाया कि जो क्षेत्रीय हमारी पार्टी का पदाधिकारी थे उन लोगों ने गलत रिपोर्ट हाईकमान को दी और उसके आधार पर ये चीजें हुई। तो अभी भी ये लूप होल देखने को मिल रहा है जिसको पॉलिटिकल प्रोफेशनल्स ये जो हैं कंसल्टेंट के तौर पर काम कर रहे हैं, ये भरने की बात कर रहे हैं और काम भी इसको कर रहे हैं और इसके रिजल्ट भी पॉजिटिव जगह-जगह पर देखने को मिले हैं। जाहिर है एक प्रोफेशनल पॉलिटिकल कंसल्टेंट इस तरह की लायबिलिटी से तमाम चीजें जो हमने आपको ऊपर बताई कि वो गुटबाज नहीं होता, तमाम चीजें होती हैं, इस वजह से दूर होता है और इसलिए लोग इसको स्वीकार करते हैं। पॉलिटिकल पार्टियों का बढ़ता स्तर, जो उनका क्षमता है, जैसे भारतीय जनता पार्टी अब वैश्विक पार्टी बनने की तरफ जा रही है और, और अन्य पार्टियां अपना विस्तार कर रही हैं, और इसके अलावा जनता का बदलता व्यवहार, तकनीकी का उनके जीवन में उनके जो उनके मुद्दे बन रहे हैं उनमें हस्तक्षेप इतना ज्यादा हो रहा है कि उनको मजबूर कर रहा है इस तरफ जाने के लिए और देखने के लिए। जनता खंगाल रही है किसी भी नेता के बारे में अधिक से अधिक। वो सिर्फ एक मुद्दे अपनी विधानसभा या लोकसभा, अपने राज्य के मुद्दों को नहीं देखना चाहता है आज एक वोटर। आज वो अपने एक वोट का राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अलग-अलग सेक्टर्स में योगदान देखना चाहता है और इन तमाम चीजों को बताते हैं वही पॉलिटिकल कैंपेनर की अगर आप एक वोट फलाना पार्टी को देते हैं तो राज्य में, आपकी विधानसभा में, आपके देश में, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर फलाना फलाना सेक्टर में क्या असर पड़ने वाला है, ये एक तरीके से चार्ट बाय चार्ट बताया जाता है लोगों को, जिससे उनको आसानी हो रही है। और आने वाले दिनों में हम इसको और ज्यादा बदलते फैलते हुए देखेंगे, जो कि कम से कम जनता के लिए अच्छा है अगर जागरूक रहती है और वो तमाम सूचना का जो एज चल रहा है, जो इंफॉर्मेशन एज कही जा रही है, उसमें अगर वो सूचनाओं से लैस रहती है, उसको भी सूचनाएं रहती हैं, तो वो किसी पॉलिटिकल पार्टी के कैंपेन के जो झांसे में नहीं फंसेगी, क्योंकि झांसे का भी काम किया जा रहा है। एक बेहतर सरकार और बेहतर विकल्प चुनने की दिशा में कदम आगे बढ़ाएगी। आज की बड़ी खबर में इतना ही। आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अब बढ़ चलते हैं कार्यक्रम के अगले हिस्से की तरफ, जो है इन शॉर्ट। सहारनपुर जनपद के देवबंद से खबर है। बताया जा रहा है कि वहां के डीएम अखिलेश सिंह ने दारुल उलूम देवबंद की वेबसाइट पर 10 दिन का बैन लगा दिया है।
दारुल उलूम देवबंद की वेबसाइट पर बच्चों से संबंधित कई फतवे जारी किए गए थे। उसी को लेकर के राष्ट्रीय बाल संरक्षण आयोग से इसकी शिकायत होने के बाद डीएम ने यह कार्रवाई की है। और बाल राष्ट्रीय बाल संरक्षण आयोग से की गई शिकायत में आरोप यह लगाया गया था कि दारुल उलूम देवबंद की वेबसाइट पर कई ऐसे फतवे जारी किए गए हैं जो बच्चों के मौलिक अधिकारों का हनन करते हैं। इस संबंध में सहारनपुर के डीएम से रिपोर्ट मांगी गई थी। इसके अलावा एक और खबर उत्तर प्रदेश से, कांग्रेस नेता और राज्यसभा सांसद दिग्विजय सिंह ने कहा है कि भाजपा और आरएसएस मनुस्मृति से देश को संचालित करना चाहते हैं। मोहन भागवत और योगी आदित्यनाथ ने शादी नहीं की थी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी गृहस्थ नहीं है, इसलिए उन्हें परिवार चलाने के बारे में कोई अनुभव नहीं है। उन्होंने कहा कि ये आम लोगों का दर्द नहीं समझ पा रहे हैं। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ सामाजिक समरसता का सिद्धांत भूल करके अस्सी बीस की बात कर रहे हैं। इसके अलावा एक और खबर उत्तर प्रदेश से, भाजपा के 45 विधायकों का प्रत्याशियों की सूची आई है। भाजपा ने बलिया सदर से विधायक और प्रदेश सरकार में राज्य मंत्री आनंद स्वरूप शुक्ला की टिकट बदलकर उन्हें बैरिया से उम्मीदवार बनाया गया है। विवादों के चलते, विवादित बयानों के चलते सुर्खियों में रहने वाले बैरिया विधायक सुरेंद्र सिंह का टिकट काट दिया गया है। भाजपा ने कल देर रात 45 प्रत्याशियों की सूची घोषित करी, जिसमें 9 मौजूदा विधायकों के टिकट कटे हैं, जबकि 21 मौजूदा मंत्रियों और विधायकों को दोबारा से मौका दिया गया है। इसके अलावा एक और खबर उत्तर प्रदेश से, उत्तर प्रदेश के हापुड़ में सांसद असदुद्दीन ओवैसी के वाहन पर फायरिंग मामले में आज केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने राज्यसभा में जवाब दिया। उन्होंने कहा कि ओवैसी का हापुड़ जिले में कोई पूर्व निर्धारित कार्यक्रम नहीं था, उनके आंदोलन की कोई सूचना भी जिला नियंत्रण कक्ष को पहले से नहीं भेजी गई थी। आगे उन्होंने कहा कि हमने ओवैसी को सुरक्षा देने की पेशकश की थी, लेकिन उन्होंने इनकार कर दिया। अमित शाह ने कहा कि ओवैसी से एक बार फिर से विनती करते हैं कि वो सरकार से तरफ, सरकार की तरफ से दी जा रही सुरक्षा ले लें और चिंता को खत्म करें। आपको बता दें, ओवैसी दिल्ली सरकार की तरफ से, तेलंगाना सरकार की तरफ से और केंद्र सरकार की तरफ से दी गई सुरक्षाओं को कई बार अस्वीकार कर चुके हैं। इसके अलावा खबर कर्नाटक से, कर्नाटक में शैक्षणिक संस्थानों में हिजाब पहनने को लेकर के बढ़ते विवाद के बीच में कर्नाटक के मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई का बयान आज सामने आया है। उन्होंने मामले की हाईकोर्ट में सुनवाई से पहले लोगों को शांति बनाए रखने की अपील करी। साथ ही उन्होंने कहा कि सरकार कोर्ट का आदेश आने के बाद आगे कदम उठाएगी। हालांकि उन्होंने यह भी स्पष्ट कर दिया कि जब तक इस मामले में कोर्ट का आदेश नहीं आता है तब तक सभी शिक्षण संस्थानों को सरकार की ओर से यूनिफॉर्म के लिए दिए गए जो नियम है वो अनिवार्य रूप से मानने होंगे। आज के इन शॉर्ट्स में इतना ही। अब बढ़ चलते हैं कार्यक्रम के अगले हिस्से की तरफ, जो है आज का कानून। उत्तराखंड उच्च न्यायालय ने हाल ही में medical termination of pregnancy act 1971 की शर्तों के अधीन एक बलात्कार पीड़िता को अपनी गर्भावस्था को समाप्त करने का अधिकार है। बलात्कार के आधार पर गर्भावस्था को समाप्त करने का अधिकार है। एक बलात्कार पीड़िता को अपने साथ इस विकल्प को रखने की रख, चुनने का अधिकार है। उसे अधिनियम के प्राविधानों के तहत निर्धारित शर्तों के अधीन गर्भावस्था नहीं करने का भी अधिकार है, इस बात को बताया है। न्यायमूर्ति आलोक कुमार वर्मा ने जोर देकर के कहा कि जीवन के अधिकार का अर्थ अस्तित्व या पशु अस्तित्व से अधिक है और इसमें सम्मान के साथ जीने का अधिकार भी शामिल है। कोर्ट ने इस बात को साफ किया कि बलात्कार के आधार पर गर्भावस्था को समाप्त करने का अधिकार है। एक बलात्कार पीड़िता को अपने साथ रखने का भी विकल्प चुनने का अधिकार है, यानी वो दोनों चीजें कर सकती है। उसे अधिनियम के प्रावधानों के तहत निर्धारित शर्तों के अधीन गर्भावस्था नहीं रखने का भी अधिकार दिया गया है। ये कोर्ट ने साफ किया है। आज के कानून के हिस्से में इतना ही। अब बढ़ चलते हैं कार्यक्रम के अगले और आखिरी हिस्से की तरफ, जो है नसीहत। पाओलो केओलो ने कहा है कि जीवन का रहस्य सात बार गिरना और आठ बार उठना है, यानी साफ मतलब है कि कभी हार नहीं माननी होती है। सात बार गिरिए, आठवीं बार उठिए, मुमकिन है सफल आप हो जाएंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, बाकी मौज करिए। मेरा नाम अनुराग मिश्रा है। ये रहा आज का Janta Junction Show, जहां पर हमने देश और दुनिया और उत्तर प्रदेश, बिहार समेत अलग अलग हिस्सों की खबरों से आपको रूबरू कराया। आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। शुक्रिया।